नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सत्यकाम और स्वागत है आप सभी का Indian Law School पर। साथियों, UGC NET दिसंबर 2022 सेशन का रिजल्ट जारी हो चुका है और जब से रिजल्ट जारी हुआ है उसके बाद से लगातार हमारे वीडियोज़ पर आप सबके कमेंट प्राप्त हो रहे हैं कि NFOBC और NFSC जो कि UGC NET दिसंबर 2022 सेशन के रिजल्ट के बेस पर होगा, उसका रिजल्ट कब आएगा, उसकी क्वालिफाइड कैंडिडेट्स की लिस्ट कब आएगी। हम तब से लगातार इस बात का इंतजार कर रहे हैं कोई ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन प्राप्त हो तब इस विषय में आपके साथ कोई जानकारी साझा की जाए। और अभी रिजल्ट कब जारी होगा इस बारे में तो कोई ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है, बट एक इन्फॉर्मेशन ये ज़रूर मिली है कि एनटीए की तरफ से आपकी NBCFDC जो कि NFOBC का काम देखने वाली नोडल एजेंसी है, और जो दूसरी संस्था है NSFDC जो कि NFSC का काम देखने वाली नोडल संस्था है, उनको कोई लिस्ट अभी तक नहीं भेजी भेजी गई है। और जब इनके द्वारा लिस्ट एनटीए की तरफ से भेजी जाती है NBCFDC को और NSFDC को, उसके बाद ही क्वालिफाइड कैंडिडेट्स की लिस्ट जारी करने का काम शुरू होता है। तो इस सूचना के आधार पर यह कहा जा सकता है कि NFOBC और NFSC का जो रिजल्ट है वो अभी इस महीने तो नहीं जारी होने वाली है, इसमें समय लगने वाला है। और एक जो दूसरी इन्फॉर्मेशन प्राप्त हुई है वो हुई है कि क्वालिफाइड कैंडिडेट्स के नंबर, कैंडिडेट्स के जो नंबर्स हैं ये क्या कम होने वाले हैं। देखिए, NFOBC में जो आपके UGC NET से क्वालिफाइड कैंडिडेट्स के नंबर हैं वो हैं आपके 750, और NFSC में जो आपके UGC NET से क्वालिफाइड जो कैंडिडेट्स के नंबर होने, होने हैं वो होते हैं 1500। यानी कि 750 कैंडिडेट्स ऐसे सेलेक्ट किए जाते हैं जो एक साल में जो UGC NET के माध्यम से चयनित होते हैं, और एक साल में 1500 ऐसे कैंडिडेट सेलेक्ट किए जाते हैं जो UGC NET के माध्यम से NFSC के लिए चयनित होते हैं। अभी तक क्या हो रहा था, अभी तक स्थिति ये थी कि मर्ज सेशन के पेपर हो रहे थे, यानी कि पेपर जो है ईयर में बस एक बार हो रहे थे और एक ही बार लिस्ट निकलती थी और 750 प्लस कैंडिडेट्स की लिस्ट निकलती थी NFOBC के लिए और 1500 प्लस कैंडिडेट्स की लिस्ट निकलती थी आपकी NFSC के लिए। लेकिन अभी जो एग्ज़ाम हो रहा है, अभी जो एग्ज़ाम हो रहा है वो एक छमाही का, चूँकि UGC NET हमेशा से लग, साल में दो बार होता है, तो अभी जो एक छमाही का एग्ज़ाम हुआ है वो है दिसंबर 2022 की छमाही का, यानी कि एक एग्ज़ाम आपको जून 2022 में भी होने वाला है UGC NET का, जून 2023 में UGC NET का। तो यानी कि साल में दो बार परीक्षा होगी और दो बार कैंडिडेट्स क्वालिफाई होंगे। इसलिए आपकी जो NFOBC और NFSC की जो लिस्ट है ये भी आपकी साल में दो बार आएगी। यानी कि जो 750 कैंडिडेट साल एक साल में जो NFOBC के लिए होते हैं UGC NET के बेस पर, और जो 1500 कैंडिडेट्स एक साल में सेलेक्ट होते हैं NFSC के लिए, ये दो बार निकाले जाएंगे। तो अब इसमें जो है वो हो जाएगी दो से भाग, यानी कि जो अभी तक हम लोग लिस्ट देखते थे 750 प्लस कैंडिडेट्स की, वो अब आपकी हो जाएंगे 375 प्लस कैंडिडेट्स आपके हो जाएंगे NFOBC में, और यहाँ पर आपके 750 प्लस कैंडिडेट्स हो जाएंगे NFSC में। यानी कि UGC NET दिसंबर 2022 सेशन के आधार पर जो NFOBC और NFSC के कैंडिडेट्स की लिस्ट को आने वाली है, जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट होगी, उसमें NFOBC में इस बार 375 प्लस कैंडिडेट्स ही सिलेक्ट हो पाएंगे और जो NFSC की लिस्ट आएगी उसमें 750 प्लस कैंडिडेट्स ही सिलेक्ट हो पाएंगे। ये संख्या बहुत ज़्यादा नहीं होगी। आप एक चीज़ और एक डेवलपमेंट हुआ है, आप वो देख सकते हैं कि कि अगर NFOBC के लिए अवार्ड लेटर जो है निश्चित संख्या से ज़्यादा भी अगर जारी किए जाते हैं तो यहाँ पर जो नया नियम आया है वो नियम है first come and first serve. First come and first serve basis पे ये अवार्ड लेटर जारी किए जा रहे हैं। यानी कि अगर नंबर ऑफ कैंडिडेट्स की संख्या ज़्यादा भी हो जा रही है जिनको अवार्ड लेटर जारी किया जा रहा है, तो केवल और केवल जो फिक्स नंबर है साल में 750 और अगर दो बार एग्जाम हो रहा है तो 375 प्लस 375 का जो ये आंकड़ा होगा उन्हीं कैंडिडेट्स को जो पहले 375 बच्चे होंगे दिसंबर 2022 सेशन के लिए और जो पहले 375 बच्चे होंगे जून 2023 सेशन के लिए, वही लोग जो क्लेम करेंगे, यानी कि पहले 375 बच्चे जो क्लेम करेंगे उन्हीं को ये अवार्ड, उन्हीं को ये Fellowship जो है प्राप्त होगी। इसी तरीके से 1500 जो NFSC का संख्या है उसमें से 750 बच्चे जो पहले होंगे दिसंबर 2022 सेशन के लिए और जो 750 बच्चे पहले होंगे जो क्लेम करेंगे जून 2023 सेशन में, वही इस Fellowship का फ़ायदा उठा पाएंगे। तो साथियों, ये सूचना हमें जो प्राप्त हुई है हमने आपके साथ साझा की है। और जहाँ तक रही बात NFOBC और NFSC qualified candidates की लिस्ट के बारे में, तो एक चीज़ तो तय है कि मई महीने में कोई लिस्ट नहीं आने वाली है, आप क्योंकि अभी एनटीए की तरफ से कोई सूची दी ही नहीं गई है जिसको कंपाइल करने का काम NFOBC, NBC, NFOBC में NBCFDC करती है और NFSC में NSFDC करती है। तो अभी ऐसी कोई सूची प्राप्त नहीं हुई है और इस वजह से कोई जो है प्रक्रिया शुरू भी नहीं हुई है। जहाँ तक अनुमान है वो ये है कि जो प्रक्रिया शुरू होगी ये 20 मई के बाद शुरू होगी और आपके जो क्वालिफाइड कैंडिडेट्स की लिस्ट है वो मई के बाद ही जो है जारी हो सकेगी। आप हमारे साथ बने रहिए। इस संबंध में हमारे पास और भी कोई अपडेट आती है तो आपके साथ हम ज़रूर साझा करेंगे।
साथियों, अगर आपको हमारी video पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि नई video की अपडेट आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। शुक्रिया।